अब हम बात करेंगे एक्सरसाइज 5.2 यानी क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में इन्होंने क्या कहा, a survey was made to find two type of music that a certain group of young people like in a city. Adjoining pie chart show the findings of this survey. यानी क्वेश्चन इन्होंने ये कहा, किसी शहर के युवा व्यक्तियों के एक समूह का यह जानने के लिए एक सर्वे किया गया है कि वे कैसा संगीत पसंद करते हैं। आगे इन्होंने ये कहा, इनसे प्राप्त आंकड़ों को संलग्न पाई चार्ट में प्रदर्शित किया गया है, जैसा कि आप देख सकते हैं। इस पाई चार्ट से निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यानी इन्होंने ये कहा, from this pie chart answer the following. तो यहाँ पे देखिए आपका ये पाई चार्ट मिला है। पाई चार्ट में यहाँ पे इन्होंने दिया सेमी क्लासिकल, यानी इन्होंने दिया उपशास्त्रीय, और यहाँ पे इन्होंने दिया क्लासिकल यानी शास्त्रीय, और यहाँ पे इन्होंने दिया लाइट यानी मनोरंजक, और यहाँ पे इन्होंने दिया फोल्क यानी लोक। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 1 में थर्ड पार्ट है, हम बारी बारी से सॉल्व करेंगे। तो देखिए फर्स्ट पार्ट में इन्होंने क्या कहा, if 20 people like classical music, how many young people were surveyed. यानी प्रश्न इन्होंने ये कहा, यदि 20 व्यक्ति शास्त्रीय संगीत पसंद करते हैं तो कुल कितने युवा व्यक्तियों का सर्वे किया गया। तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन में इन्होंने दिया है क्लासिकल म्यूजिक। तो यहाँ पे देखिए क्लासिकल म्यूजिक है कितने परसेंट है, 10%। और यहाँ पे देखिए कितने लोग पसंद करते हैं, यहाँ पे 20 व्यक्ति क्या करते हैं, यानी 20 पीपल क्या करते हैं, लाइक करते हैं क्लासिकल म्यूजिक। तो देखिए यहाँ पे क्लासिकल जो है 10% ही क्या करते हैं, लाइक करते हैं। तो देखिए यहाँ परसेंटेज में दिया गया है, तो परसेंटेज किस में से निकालते हैं, 100 में से। तो इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे हम बता देते हैं। लिखेंगे हम 100 इंटू, यहाँ पे देखिए 20 पीपल लाइक क्लासिकल म्यूजिक है, तो 100 इंटू 20 अपॉन क्या कर देंगे, 10 कर देंगे, बस सॉल्व है क्वेश्चन। तो चलिए अब हम सॉल्व करके आपको दिखाते हैं। तो देखिए पाई चार्ट पे कितने परसेंट क्लासिकल म्यूजिक लाइक कर रहे थे, 10%। तो यहाँ पे हम लिखेंगे फर्स्ट पार्ट में 10% रिप्रेजेंट्स रिप्रेजेंट्स यानी किस में से हम निकालेंगे, 100 में से। यहाँ पे लिखेंगे, जब भी आपको परसेंटेज निकालना होता है 100 में से ही हम क्या करेंगे, निकालेंगे। यहाँ लिखेंगे 100 पीपल, नीचे की लाइन से लिखेंगे हम देयरफॉर। देयरफॉर अब यहाँ पे देखिए कितने लोग पसंद करते थे, यानी 20 पीपल लाइक क्लासिकल म्यूजिक। तो यहाँ पे लिखेंगे देयरफॉर 20, यहाँ पे लिखेंगे रिप्रेजेंट is equals to, तो यहाँ पे देखिए परसेंटेज हम किस में से निकालते हैं, 100 में से। तो यहाँ पे लिखेंगे हम 100 इंटू यहाँ पे क्या मिला 20, यानी कहने का मतलब यह है 20 पीपल लाइक क्लासिकल म्यूजिक, यानी 20 लोग शास्त्रीय संगीत क्या करते हैं, पसंद करते हैं। यहाँ पे हमने लिखा है 20 रिप्रेजेंट्स, यहाँ पे लिखेंगे 20 अपॉन करेंगे, यहाँ पे देखिए क्या मिला 10, यानी कितने परसेंट पसंद कर रहे थे, 10%। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, नीचे लिखेंगे 10। तो चलिए आगे हम सॉल्व कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे 1 0 से 1 0 गया, तो बचा क्या हमारे पास, यहाँ लिख देते हैं हम 100 इंटू 2, यहाँ पे लिखेंगे 100 इंटू 2। अब 100 से जब आप 2 में मल्टीप्लाई करोगे तो हमें क्या मिलेगा, 200, यानी क्या मिला, पीपल। यहाँ पे लिख देते हैं, यानी हम लिख सकते हैं अतः कुल 200 युवा व्यक्तियों का सर्वे किया गया। यानी हम लिखेंगे यहाँ पे हेंस 200 पीपल वेयर सर्वेड। यहाँ पे एक लाइन हम लिख देते हैं हेंस 200 पीपल वेयर सर्वे। तो इस प्रकार ये हमारा फर्स्ट पार्ट का फाइनल आंसर होगा। अब हम बात करेंगे सेकंड पार्ट की। तो देखिए सेकंड पार्ट में इन्होंने क्या कहा, तो देखिए सेकंड पार्ट में इन्होंने क्या कहा, which type of music is like by the maximum number of people, यानी क्वेश्चन इन्होंने ये कहा किस प्रकार का संगीत सबसे ज्यादा व्यक्तियों द्वारा पसंद किया जाता है। तो यहाँ देख सकते हैं आप पाई चार्ट के माध्यम से सबसे ज्यादा परसेंटेज किसकी है, यहाँ पे 20 है, यहाँ पे 10 है, यहाँ पे 30 है, यहाँ पे 40 है, यानी सबसे ज्यादा किसकी मिली है, लाइट का। यानी कहने का मतलब ये है हम लिख सकते हैं सेकंड पार्ट में light music is liked by the maximum number of people. तो चलिए हम सॉल्व करके आपको दिखाते हैं। यानी सेकंड पार्ट में हम लिखेंगे मनोरंजक संगीत सबसे अधिक व्यक्तियों द्वारा पसंद किया जाता है। यानी मनोरंजक जो है कितने परसेंट है, 40% है, यानी 40% है। तो यहाँ पे लिखेंगे हम सेकंड पार्ट में light music is liked by the maximum number of people. अब हम बात करेंगे थर्ड पार्ट की। तो यहाँ पे लिखते हैं हम थर्ड पार्ट। ये मिला हमारा सेकंड पार्ट का फाइनली आंसर। तो देखिए थर्ड पार्ट में इन्होंने क्या कहा, if a cassette company were to make 1000 CDs, how many of each type would they make। यानी प्रश्न इन्होंने ये कहा, यदि कोई कैसेट कंपनी 1000 CD बनाए तो वह हर प्रकार, यानी वह हर एक प्रकार की कितनी CD बनाएगी। यानी जितने भी ये परसेंटेज दिए गए सेमी क्लासिकल, क्लासिकल, फोल्क और लाइट, तो हम क्या करेंगे, सबका हमें पता करना है। तो कैसे हम पता करेंगे, यहाँ पे देखिए क्लासिकल कितना है, 10% है। तो परसेंटेज किस में से, यहाँ पे देखिए इन्होंने कितना सीडी दिया है, 1000 इन्होंने दिया है। तो हम क्या करेंगे, 10 इंटू यानी 10 मल्टीप्लाई 1000 अपॉन 100। परसेंटेज किस में से निकालते हैं, 100 में से निकालते हैं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे हम, सबसे पहले हम निकालेंगे क्लासिकल म्यूजिक का। तो लिखेंगे सीडीज ऑफ क्लासिकल म्यूजिक कितने परसेंट है, 10 है। तो 10 मल्टीप्लाई यहाँ पे कितने सीडी है, 1000, तो 10 मल्टीप्लाई 1000 अपॉन 100। जब भी परसेंटेज निकालते हैं तो 100 में से ही निकालते हैं। तो आइए सॉल्व करते हैं सबसे पहले क्लासिकल म्यूजिक का। तो यहाँ पे लिखेंगे हम थर्ड पार्ट में CD of classical music is equals to, तो देखिए क्लासिकल जो म्यूजिक था पाई चार्ट में कितने परसेंट थे, 10%। तो यहाँ पे हम लिखेंगे 10 इंटू कितने कैसेट थे 1000, यहाँ पे लिखेंगे 1000, ये आपके बुक में दिया गया था, अपॉन, तो परसेंटेज हम किस में से निकालते हैं, 100 में से। यहाँ पे हम क्या करेंगे 100। तो चलिए आगे हम सॉल्व करते हैं। यहाँ पे देखिए 2 0 से 2 0 कैंसिल, तो बचा क्या हमारे पास, यहाँ लिख देते हैं। देखिए 10 बचा और यहाँ भी 10, 10 10 से क्या मिला 100, यहाँ पे लिख देंगे 100। यानी कहने का मतलब ये है सीडीज ऑफ क्लासिकल म्यूजिक की संख्या कितना मिला 100। तो ये मिला हमारा, यानी कहने का मतलब ये, हम एक बार आपको समझा देते हैं, शास्त्रीय संगीत की जो सीडी की संख्या कितना मिला 100। अब हम निकालेंगे सेमी क्लासिकल म्यूजिक की, तो यहाँ पे हम लिखेंगे CDs of semi classical music is equals to, तो देखिए सेमी क्लासिकल कितने परसेंट दिया गया था 20%, तो यहाँ पे लिखेंगे 20 इंटू सीडी की संख्या कितनी है आपके बुक में दिया गया था 1000, अपॉन परसेंटेज किस में से निकालते हैं 100 में से। तो चलिए आगे हम सॉल्व करते हैं, 2 0 से 2 0 गया, तो चलिए अब हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। यहाँ पे 20 से जब आप 10 में मल्टीप्लाई करोगे तो हमें क्या मिलेगा 200, यानी 20 10 से क्या मिला 200, यानी ये मिला हमारा CDs of semi classical music, यानी कितनी मिले 200। यानी उपशास्त्रीय संगीत की सीडी की संख्या कितना मिला 200। अब हम बात करेंगे सीडीज ऑफ लाइट म्यूजिक की, तो चलिए ये भी हम सॉल्व करके आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे हम लिखेंगे CDs of light music is equals to, तो लाइट म्यूजिक कितने परसेंट दिया गया था आपके पाई चार्ट में आप देख सकते हैं 40%, तो यहाँ पे लिखेंगे 40 इंटू सीडी की यानी कैसेट की कितनी संख्या था 1000, ये आपके बुक में दिया गया था, अपॉन परसेंटेज हम किससे निकालते हैं 100 से।
तो चलिए आगे हम सॉल्व करते हैं। 2 0 से 2 0 गया। तो चलिए अब हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। तो देखिए 40 10 से क्या मिला, 400। यहाँ पे लिख देंगे हम 400, यानी सीडीज ऑफ लाइट म्यूजिक कितना मिला, 400। यानी कहने का मतलब ये है मनोरंजक संगीत की सीडी की संख्या 400 मिला। अब हम बात करेंगे फोल्क म्यूजिक की। तो चलिए सॉल्व करके हम दिखाते हैं फोल्क म्यूजिक। यहाँ पे हम लिखेंगे CD of folk music is equals to, तो देखिए पाई चार्ट में फोल्क म्यूजिक कितने परसेंट दिया गया था, 30% इंटू, और यहाँ पे आपके बुक में कैसेट की संख्या कितनी दी गई थी, 1000 अपॉन परसेंटेज किस में से निकालते हैं, 100 में से। तो यहाँ पे देखिए 2 0 से 2 0 गया। अब 30 से हम मल्टीप्लाई करेंगे 10 में, तो 30 10 से क्या मिला हमें, 300। तो इस प्रकार ये मिला सीडीज ऑफ फोल्क म्यूजिक, कितना मिला, 300। यानी कहने का मतलब ये है लोक संगीत की सीडी की संख्या 300 मिला। इस प्रकार ये हमारा क्वेश्चन नंबर 1 का फाइनली आंसर होगा। अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 2 की। तो क्वेश्चन नंबर 2 आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जाकर देख सकते हैं। क्वेश्चन हमारे सॉल्व हो गए, that's it.